जानते हैं आज तक जिसने भी इन ten to one golden rules को फॉलो किया वो बीमार नहीं पड़ते हैं, उनकी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग रहती है, उनके दिन की शुरुआत दवाइयों से नहीं होती। अच्छी हेल्थ के लिए ये टेन टू वन रूल्स इतने असरदार हैं, इतने आसान हैं कि इन्हें कोई भी फॉलो कर सकता है और पहले ही दिन से इसका जो असर होगा आप आश्चर्यचकित रह जाएंगे। नमस्कार, yog journey में मैं MadhuChoudhary आपका स्वागत करती हूँ। स्वस्थ रहने के लिए टेन टू वन रूल में टेन जो है यानी आपको रोज़ाना दस मिनट प्राणायाम करना है। देखिए, सिर्फ अच्छा खाना खाने से हम स्वस्थ नहीं रहते हैं, शरीर के जो पांच तत्व हैं ना, उनमें संतुलन लाना ज़रूरी है। तो जो वायु तत्व है उसे संतुलित करने के लिए होता है प्राणायाम। दो मिनट कपालभाति, उससे डबल यानी चार मिनट अनुलोम विलोम, दस बार भ्रामरी, दस बार ओम चैंटिंग और उसके बाद आराम से आंखें बंद करके बैठ जाना और मेडिटेशन करना। दस मिनट भी नहीं लगेंगे, ये आपको सौ साल तक स्वस्थ रखने का सबसे आसान और असरदार तरीका है। नाइन यानी रोज़ाना कम से कम नौ मिनट पैदल चलना। ये पैदल चलना आपके शरीर की ग्राउंडिंग करेगा, आपका मूलाधार चक्र एक्टिवेट रहेगा, आपके शरीर के जो रोग हैं वो ज़मीन में जाने लगेंगे, ख़ास तौर से तब जब आप नंगे पैर चलते हैं मिट्टी में या घास में। और थोड़ी देर उल्टा भी चलिए, इसका बहुत अच्छा असर आपके घुटनों पर आता है। और वॉक करने से आप diabetes, blood pressure, heart disease, न जाने कितनी समस्याओं से वैसे ही दूर रहेंगे। और एक ख़ास चीज़, वॉक करते समय ध्यान अपनी सांसों पर रखिए, ये एक तरह का चलता फिरता मेडिटेशन हो जाएगा। एट यानी रोज़ाना कम से कम आठ गिलास लिक्विड आपके पेट में जाना चाहिए। इसमें पानी, छाछ, जूस, नारियल पानी, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। जब आपके शरीर में सेवेंटी परसेंट जो जल तत्व है वो संतुलन में रहेगा तो शरीर की सेवेंटी परसेंट समस्याएं अपने आप ठीक हो जाएंगी। सात यानी रोज़ाना कम से कम सात घंटे की नींद लेना। जानते हैं अकेले नींद की कमी से आपके शरीर में वात जनित रोग होने लगते हैं, शरीर में यहाँ वहाँ दर्द होता है, आप हमेशा फाइट एंड फ्लाइट मोड में रहते हैं, जिसके कारण सैकड़ों बीमारियां जन्म लेती हैं। कभी जोड़ों में दर्द होता है, कभी गर्दन में दर्द, कभी कंधों में दर्द, सिर में दर्द होता है। अगर आपको नींद नहीं आती है तो सोने से पहले आप योग निद्रा की प्रैक्टिस कर सकते हैं। सिक्स यानी अपनी आंखों का ख्याल रखने के लिए कम से कम छः आई एक्सरसाइज आपको रोज़ाना करनी है। पहली, दूर देखना, नाक के टिप की तरफ देखना। दूसरी, दाएं और बाएं अपने आई बॉल्स को घुमाना। तीसरा, ऊपर देखना और नीचे, यानी oblique movement of eyeballs, दोनों तरफ करेंगे ये। आंखों को गोल घुमाना clockwise and anti clockwise करें आप अभी साथ में। इसके बाद पलकों को तेजी से झपकाना और हथेलियों को आपस में मल के अपनी आंखों पर रख देना। ये छोटा सा अभ्यास आपकी आंखों को नया जीवन देगा, आपको लंबी आयु तक चश्मे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फाइव का मतलब है रोज़ाना कम से कम पाँच मिनट धूप में बैठना है। जल तत्व हो गया, वायु तत्व हो गया, जो शरीर में अग्नि तत्व है ना, वो हमें मिलता है सूर्य से। सिर्फ पाँच मिनट सुबह की धूप में बैठने से आपकी हड्डियां मजबूत रहेंगी, आपको स्ट्रेस, एंजाइटी जैसी समस्याएं नहीं होंगी। और ये जो नंबर फोर है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दिन में कम से कम चार बार आप अपनी सांसों को चेक करें, क्योंकि दिन भर हमारी सांसें जब छोटी-छोटी हो जाती हैं, सैकड़ों रोगों का कारण बन जाती हैं। याद नहीं रहता है तो इसे ऐसे याद रखें कि जब भी आप ब्रेकफास्ट, लंच, शाम की चाय कॉफ़ी ले रहे हैं या रात का डिनर ले रहे हैं, उससे पहले दो मिनट रुककर अपनी सांसों को चेक करना। आप अभी चेक करें आपकी सांसें कैसी चल रही हैं, तेज़ तेज़ है या धीमी है, मुझे बताएं। अगर आपकी सांसें तेज़ हैं तो आप आराम से बैठें, एक लंबा गहरा सांस भरें और पूरा सांस बाहर छोड़ दें। दिन में चार बार भी अगर ये अवेयरनेस रख ली तो आपके शरीर के 80% रोग तो ऐसे ही ठीक हो जाएंगे। थ्री यानी रात को सोने से पहले इन तीन अंगों में जब आप तेल लगाते हैं, आपका शरीर बुढ़ापे से जवानी की तरफ आने लगता है। सरसों का तेल लेना है हल्का सा और नॉस्ट्रिल्स में लगाना है। नॉस्ट्रिल्स में जब आप तेल लगाते हैं, रात को नींद बहुत अच्छी आती है। जिनको जुकाम, नज़ला, नाक बंद की समस्या है वो भी दूर होती है। नाभि से आपकी उत्पत्ति हुई है तो ये ठीक ऐसा है मानो किसी पेड़ की जड़ को हम पानी दे रहे हैं। और पैर के तलवे की मालिश के इतने फ़ायदे हैं कि अगर मैं उन्हें गिनाने लगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आप तो इसे करके देखिए। सात दिन भी अगर आपने इसे कर लिया ना, आपको इतना फ़र्क नज़र आएगा अपने शरीर में कि आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएंगे। टू यानी सुबह उठते ही दो मिनट अपने लिए सुरक्षित रखें और आभार प्रकट करें। देखिए, जिन चीज़ों के लिए आप आभार प्रकट करते हैं ना, वो आपके जीवन में बढ़ती चली जाती हैं। छोटी-छोटी चीज़ों के लिए आभार प्रकट करना, सांसों के लिए, परिवार के लिए, इस दिन के लिए। और दिन की शुरुआत जब सही होगी तो दिन क्या, जीवन बदल जाएगा। वन यानी सनसेट के एक घंटे के अंदर अंदर आपको डिनर कर लेना है। देर रात को खाना खाने वाले लोग ये समझ लें कि ये खाना आपको अच्छा स्वास्थ्य नहीं दे रहा है, बल्कि ये खाना जब पेट में पड़ा पड़ा सड़ता है, उससे जो टॉक्सिन्स बनते हैं, जो दूषित वायु बनती है, वो आपके शरीर को रोगों का घर बना देती है। तो ये ten to one golden rules आप प्रैक्टिस करना शुरू करें। अगर आपने एक महीना भी इन्हें रिलीजियसली फॉलो कर लिया तो मेरा दावा है कि आपके शरीर का कायाकल्प होने से कोई रोक नहीं सकता। आप अपने आप स्वस्थ रहने लगेंगे। आपकी उम्र चाहे कुछ भी हो, आप यंग और एनर्जेटिक नज़र आएंगे। करके देखें। वीडियो पसंद आए तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ भी शेयर करें और मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मैं हूं MadhuChoudhary और आप इस वक्त yog journey पर हैं। नमस्कार।